तो स्वागत है आप सभी का ग्यापन एकेडमी के इस नए और लटेस्ट वीडियो में और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं टेंथ क्लास के और हिंदी का चैप्टर नंबर 20 जिसका नाम है जहासी की रानी आज आप लोग को जहासी की रानी के बारे में सन्घर्ष के बारे मं समझेंगे कैसे अपनी जिंदगी में संघर्ष कि नंकी पूरी कहानी समझेंगे वैसे तो इस चैप्टर ये जो चैप्टर है कवीता है याद और इस कवीता के लेखक लेखी का है और अथ है ये सुबद्रा कुमारी चोहान विखे तो चलिये में आप लोगों को यह कवीता जो है जहासी की रानी इसके पढ़तिये क्लाइन को पढ़ती हूं और उसका अर्थ समझाती हूं शुरुवात में लिखा गया है सुबद्रा कु कुटी तानी थी बुड़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी गुमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी चमा कुठी संचत्तावन में वह तलवार पुरानी थी बुंदेले हर बोले के मुह से हमने सुनी कहा अंग्रेजों के खिलाब और माना जाता है तो देखिए यहां पर बोला जा रहा है कि सिंघासन हील उठा अंग्रेजों का जितना पर सिंघासन था वह सारा हील उठा और राजवन्सों ने भवहें तानी थी और सभी मतलब यह जो भारत से अजादी गुम हो गई थी अंग्रेज इतने सालों से राज कर रहे थे भारत पर तो यह भारत पर राज करते करते भारत को बुढ़ा भारत बना दिये थे तो भूड़े भारत में भी फिर से न करने के लिए अंग्रेजों को दूर भागाने के लिए सबने मन में ठान लिया था चमक उठी संसातावन यानि प्लवार पुरानी थी लेकिन संतावन में 18-17 की जब क्रांदी हुई थी उसी वक्त वह तलवार भी चमक उठी जहासी कि गिरानी की और बुंदेले हर बुंदे गुंदेले जाती के लोगों के मुह से हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी मरदानी बनकर लड़ी थी वह तो जहासी वाली रानी थी जहासी की वह रानी थी लक्षमी बाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी नाना के संग परती थी वह नाना के संग खेली थी बर्च सवाजी की गथाए उसको याद जबानी थी गुं देले हर बोलो के मुझसे हमने सुनी कहानी थी खुब लड़ी मर्दानी वह तो ज्हासी वाली रानी थी यहां पर बोल रहा है कानपूर के नाना की वह मुझो बोली बहन थी लग्ष मी बाई नाम था उनका पिता की वह संतान लक्षमी भाई और नाना के संग परती लगवावर याद रखती थी लक्षमी भाई को श्रिवाज वीर स्रिवाजी की गताये बहुत ज़दा याद होती थी और बुन्देले हर बोलों के मुझ से यानि कि बुन्देले जाती के लोग जो है वो जहासी की रानी के बारे में बताये थे कि बहुत ज़दा वो लड़ी थी, खुब लड़ी मरदानी जहासी वाली रानी थी लक्षमी थी या दुर्गा थी वह स्वय वीरता की ओतार देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों की वार नकली यूद व्यूग की रशना और खेलना खुब शिकार सैने घेलना दुर्ग तोड़ना ये थे उसके प्रियाखिलवार यहां पर बो घवर रहा हैं और देख मराठे मराठे जो है ना मराठे लोग वह देखकर गर्व करते थे पुलकित हो जाते यहनु आनज जाते शिक्त करते थे जहासी कि तलवार की वार देख कर कि वाकई में यह तलवार बाजी कर रही है ठीक और नकली यूद करना वियू की रसना ठीक खेलना मतलब शिकार खेलना वगरा सैने घरना सैनिकों को घरना दुर्ग तोड़ना यानकी किला को तोड़ना यह सब उनका पिरियक खिलवार था ठीक महराष्ट कुल देवी उसकी भी अराध्य भवाणी थी बुंदेलेहर बोले के मुंसे हमने सुनी कःाणी थी खुब लड़ी मर्दानी वं तो जहासी वाली रानी थी यानि कि माराष्ट कुल देवी जो मितलब लक्ष्मी भाई की अराध्य भावानी थी और बुंदेलेहर बुंद ले बन आई लक्षमी जासी में राज महल में बजी बधाई खुशिया च्छाई जासी में सुबट बुंदेले की विरुदावली सीव आई जासी में चित्रा ने अर्जुन को पाया श्रीव से मिली भवानी थी बुंदेले हर बोलों के मुझसे हमने सुनी कहानी थी खुब प्रता कि यह वैभollar के सांथ जैसी में मतलब लक्षमी भाई की सगाई हुई और बया हो गई मतलब बया हो गया किसका लक्षमी भाई का और रानी बन कर आ गई जैसि में अब वो जैसी की राणी बन गई जासी की राजाए जो थे गंगाधर राओ उन से शादी हो गई लक्षमी भाई की तो अब वो जासी की राहनी बनकर जासी में आ गई और राज महल में बजी बढ़ाई राज महल में बुन्देले जाती ही बता रहे हैं उन्हीं के मुँसे सुना गया था कि खूब लड़ी थी लक्षमी भाई मतलब जहासी की रानी मरदानी की तरह उदित हुआ सौबा गया मुदित महलों में उजियाली छाई किंतु काल गती चुपके चुपके काली घटा घेर लाई तीर चल थी देखिए यहां पर बोल रहे हैं कि सवागा कि उदित हो गया उजयाली छाई चाई कि लोग भड़ी धा खुष्ट थे लेकिन बोला जाता है ना कि ज्य्ञादा खुष भी नहीं होना चाहिये वह हुए इन के साथ ज्यादा खुष भी नहीं होना चाहिए है बहुत hasn पेना पॉसर्द नहीं करती थी लेकिन चूरीया नहीं पहना पसंद करने थी तो इसका मतलब यह थोड़े मतलब उनकी जो नहीं पैती है नंगा movimiento हो गई उनको तो चूरी पहना का शौख भी था लेकिन विधीक का बिदान के टिक इनकी तिधाक हो गई ऑफेकर ज जिसका पती मर जाते हैं पहले के जमाने में होता था कि वह जिसका पती मर जातेते थे उसको चूरी नहीं पहना पहना ते लेकिन एसा हूआ कि विधी का यह जंगा धार राव ओर नी संतान उनकी कोई संता नहीं थी बाल बचन नहीं थे और संतान मर गए और राणी शोक में समाई हुई थी और मुंदेले बोले बुन देले जो आती हैं उनके मुझे सुना गया था कि खूब लड़ी मर्दानी बनकर कौन थी जहासी वाली रानी बुझा दीप जहासी का तब डल्धुजी मन में हर्चाया राज्य हडब करने का उसने यह अच्छा उसर पाया फोरन फोजे भेज दुर्ग पर अपना जंडा लहराया जंड गंगधर राओ की मृति हो गई जब जहासी की मृति हो गई तो जहासी का बूझ तो मतलब दीप जो है वह बूझ गया और सभी लोग शोक में थे और आनी लक्षमी भाई जो थी वह भी शोक में समाई हुई थी और यह सारा चीज देखकर जो है डलहाव जी जो अंग्रेज थे वो मन में बहुत दाख्षुश हो रहे थे और मतलब राज्य जहांसी जो राज्य है उसको हडपने के लिए उनके लिए बहुत अच्छा अशर था क्योंकि सभी लोग जो है राजा की मिरती हुई थी तो इसे अच्छा अशर क्या हो सकता है अंग्रेजों के लिए उस रचने लगा और तरह तरह की कोशिश करने लगा अशरुपुर्ण राणी ने देखा जहांसी हुई विरानी थी बुंदेले हर बोलों के मुह हमने सुनी कहानी थी खुब लड़ी मर्दानी वह तो जहांसी वाली रानी थी यहांसी विरानी हो गई थी यानि कि जहांसी विर आजा के मरने के शोक में सभी लोग 4 तरफ की जितनी भी खुशिया थी सारा मचलब मिट्टी में मिल गई थी सभी लोग शोक में थे ठीक और बुंदेले हर बोले के मुँंसे हमने सुने की शारा चीज लक्ष्मी बाई की कहानी चिनी राजधानी दिल्ली की लिया लखनओ बातो बात कैद पेश्वा था बिठुर में हुआ नागपूर पर भी गात उदैपूर तंजोर सतारा करनाटक की कौन भी साथ जबकी सिंध पंजाब प्रम्मा पर भी हुआ था भजर निपात बंगाले मदरास आदी की भी तो वही कहानी थी बुंदेले हर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वह तो जहांसी वाली रानी थी देखिए अंग्रेज जो है वो जो राजधानी था दिल्ली को भी छीन लिया लखनओ भी ले लिया मतलब जितना भी र अंग्रेजों ने ठीक ये सब कौन बता रहे हैं बुंदेले जाती की लोग बता रहे थे इनकी गाथा चोड़ चले हम जहासी के मैदानों में जहां खड़ी है लक्ष्मी भाई मर्द बनी मरदानों में लफ्टिनेंट वाकर आप पहुंचा आगे बढ़ा जवानों में रा अग्रेजों का तो अधिकार हो गया अब आगे क्या हुआ इसकी कहानी छोड़िये अब हम आप लोग को लेच चलते हैं कहां जहासी के मैदान में जहां पर खड़ी थी लक्ष्मी भाई मर्द बनी मरदानों में और लफ्टिनेंट वाकर आया जो की अंग्रेज था और आग लखमी होकर भागने लगा उसको अजब है रानी थी कि ये तो एक औरत है एक विरांगना है जहासी लक्ष्म भाई जो है जहासी कि रानी लक्ष्म भाई जो है वह सोच रहा था वाकर कि मतलब यह एक अखेली और इतना धूल चटा दी अंग्रेजों को तो सोचो इसके जैस स्वर्ग ततकाल सिधार यमुना ततपर अंग्रेजों ने फिर खाई रानी से हार विजय रानी आगे चल दी किया गवालियार पर अधिकार देखिए रानी लक्ष्म भाई जो है वह लड़ाई करते करते युद करते करते सो मिल पार करके कालपी तक आ गई थी लाई करते-क कालपी तक आ गई थी और यमुना तट पर अंग्रेजों ने फिर खाई रानी से हर यमुना के तट पर अंग्रेजों को फिर से रानी लक्ष्मी भाई हरा दी और अंग्रेजों को हार खानी पड़ी और विजयी रानी यानी की रानी जीत के साथ चल दी कहां पर ग्वालियार और ग्वालियार पर रानी लक्ष्मी भाई का अधिकार हो गया ग्वालियार जित गई रानी लक्ष्मी भाई अब आगे देखिए अंग्रेजों के मित्र सिंधिया ने छोड़ी राजधानी थी गुंदेले हर बोलों के मुह हमने सुनी कहानी थी खुब लड़ी मर्दानी वत चुड़ा दी थी विजय मिली पर अंग्रेजों की फिर सेना घिराई थी अब के जनरल स्मित सम्मुक था उसने मूँ की खाई थी काना और मुंद्रा सखिया रानी के संगाई थी युद छेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी पर पीछे ही रोज आ गया हाय घिरी अब रानी थी बुंदेले हर बोलो के मुझे हमने सुनी कहानी थी खुब लड़ी मरदानी वह तो जहासी वाली रानी थी रानी को तो विजय मिल गया वह जीत गई लेकिन फिर भी अंग्रेज दुबारा अपनी सेना लेकर रानी को घेर लिये अब जो थे जनरल स्मित थे पहले ज अब कौन है इसमीध ऑनी जो मैं यंका ऑघर लेकर अगई के ल yen्री रादेशे बढ़ा नियुकर और मुंदर करेंगी लोड़ी ओंव ≤ अब तो अकेली रानी लक्ष्मी भाई अंगरेजों पर भारी पड़ रही थी अब उनके सांसा दोटो और सहली आ गई अब तीनों मिलकर भारी धूम मचाई थी अंगरेजों को खुब पीटा था खुब यूद की थी पर पीछे ही रोज आ गया अंगरेज था और हाई घिरी जब रानी थी रानी अब जो है घिर चुकी थी चारो तरफ से तो भी रानी मार काटकर चलती बनी सैन्य के पार किंतु सामने नाला आया था या संकट विसम अपार घोड़ा अड़ा नया घोड़ा था इतने में आ गये सवार रानी एक शत्रू बहु तेरे होने लगे वार परवार घायल होकर गिरी सीहनी उसे वीरगती पानी थी बुंदेले हर बोलो के मुँ हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो जहासी वाली रानी थी बोला जरा है कि चारो तरफ से रानी लक्ष्मी भाई घिर चुकी थी लेकिन फिर भी रानी मार काटकर जो है अब उनको जीत ना था और रानी पानी और ऐसकी ईथवारी थी मिला तेज से तेज की वह अच्छी अदिकारी थी अभी उम्रत्कुल 23 की थी मनुल नई अवतारी थी हमको जिवित करने आईबन स्वतंतरता नारी थी देखिए वो चारो तरफ से मतलब घिर चुकी थी और घायल होकर रानी लक्षमिबाई जमीन पर गिर पड़ी और उनको किसी भी हाल में वीर गती पानी थी और बुंदेले जाती बोल रहे हैं कि दास्त No एबन कि और वो सभी को जिवित करने के लिए स्वतंतरता नारी बन कराई थी सबको सीख सीठाब जाने के लिए ठीक और दिखा गई पट जिखाद हम्कोंगों सिखानी थी बुण्देले हर बोलों के मुँं हमने सुनी कहानी थी यानि कि जो भी हम लोग को रास्ता दिखाना था वो दिखा गई सीख सिखा गई कि मतलब अंग्रेजों को छोड़ना नहीं से लड़ते रहना है लगी लगते जुकी नहीं नहीं भली मतलब घार चारों सभी लोगों के लिए भारत के सभी देश्वासियों के लिए यह सीख दे कर गई कि किसी भी हाल में अंग्रेजों के सामने जुकना नहीं है और दिखा गई पत राष्टा दिखा गई सिखा गई कि हमें सोतंतरता के लिए उन अंग्रेजों से लाई करनी होगी चाहे खून क्यों न बहाना पड़े बुंदेले हर बोले के मुझसे हमने सुनी यह कौन बता रहे हैं बुंदेले जाती बता रहे थे कि बहुत ज़्यदा लड़ी थी कौन मरदानी बनकर रानी कवीता आप हमें कमेंट करकर पूर सकते हैं 18-17 की जब करांती हुई थी वही उसी वक्त जहासी की रानी चारों तरफ से क्रांती हुई थी बहुत बढ़ी क्रांती थी इसमें रानी लक्ष्मी भाई भी क्या कि थी लड़ी थी तो वही बात बताएगी यह ठीक तो चलिए व और हाँ अगर आप लोग चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा सब्सक्राइब कर लेने के बाद बैल एकर यानि की घंटी को दुबा कर और का अफसन क्लिक कर ले रहा है उससे होगा यह कि मेरी रोज आने वाली वीडियो का और नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहरे पहुचेगा ठीक तो फिर मिलेंगे नेक्स टूडियो में नेक्स टॉपिक के साथ तब तक के लिए जहिंद और खुदाहाफिज